हेलो फ्रेंड्स, एक और नई सरकारी नौकरी के साथ मैं शिवराज चौधरी आप सभी का आपके अपने चैनल YOHELP चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत Graduates की सीधी भर्ती आई है। इसमें आपका रिटर्न एग्जाम नहीं होना है। अगर आप Graduates हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत ये भर्ती, इस भर्ती की सारी जानकारी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। बने रहिएगा वीडियो में एकदम अंत तक ताकि भर्ती की कोई भी जरूरी जानकारी ना छूटे। वैकेंसी की डिटेल देखने के लिए सबसे पहले हम अपनी वेबसाइट YOHELP S R dot com में चलते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी। यहाँ पर जाकर के आप 8वीं 10वीं 12वीं I T I pass, graduation, bank job, सब तरह की सरकारी नौकरी जो है सबसे पहले फ्री में देख सकते हैं। तो आज हम जो वैकेंसी कवर करते हैं हम वहाँ पर सीधा चलते हैं। सबसे पहले मैं बता दूँ, ये जो वैकेंसी है N H M Graduates recruitment, इस पर हम क्लिक करके इसको ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, क्या सारी चीज़ें हैं इसमें। इस वैकेंसी की पूरी डिटेल्स यहाँ पर हम देख लेते हैं। यहाँ पर पेज हमारा ओपन होगा, N H M graduate direct recruitment, no exam, direct government job. राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत ये वैकेंसी आई है। टोटल सीट्स की अगर हम बात करें तो टोटल 107 अलग अलग सीट्स यहाँ पर जो है आई है। नेशनल हेल्थ मिशन पंजाब के अंतर्गत 107 अलग अलग पोस्ट पर यहाँ पर जो है वैकेंसी आई है। अच्छी बात इस भर्ती की है कि इसमें आपका फॉर्म एकदम फ्री है। फॉर्म को भरने की कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगना है। सैलरी यहाँ पर बारह हज़ार रुपये पर महीने यहाँ पर आपको मिलेगी। और आगे हम एज यहाँ पर देख लेते हैं कि एज लिमिट यहाँ पर कितनी दी गई है। कम से कम आपकी जो एज है वो 18 वर्ष होना चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट 37 वर्ष यहाँ पर दी गई है। और वैकेंसी की डिटेल देख लेते हैं। पोस्ट की बात करें तो कंप्यूटर ऑपरेटर की जो है वो वैकेंसी आई है। इसके लिए एलिजिबिलिटी आपके पास ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए, साथ ही साथ एक वर्ष का कंप्यूटर एप्लीकेशन का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। अगर कंप्यूटर में आपके पास डिप्लोमा है तो इसका फॉर्म आप भर सकते हैं। जो P G D C A, D C A वगैरह होता है, अगर ये आपके पास है तो इसका फॉर्म आप भर सकते हैं। फॉर्म जो है वो 25 जनवरी 2019 से भरने स्टार्ट हो गए हैं। मेल और फीमेल दोनों इसका फॉर्म भर सकते हैं। इस पर आपका कोई भी रिटर्न एग्जाम नहीं होना है। इस पर जो आपका सिलेक्शन होगा सिर्फ टाइपिंग के आधार पर इस पर आपका सीधा सिलेक्शन जो है होगा। जॉब लोकेशन आपकी पंजाब रहेगी। सिर्फ पंजाब राज्य के कैंडिडेट ही इसका एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। अदर स्टेट के कैंडिडेट इसका एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भर सकते। इसका फॉर्म आपको ऑनलाइन भरना पड़ेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करके सबसे पहले आप पूरी डिटेल्स पढ़ने के बाद इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके अच्छे से नोटिफिकेशन को पढ़ लें। उसके बाद ऊपर अप्लाई ऑनलाइन की लिंक दी गई है, यहाँ पर जाकर के इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप 12 फरवरी 2019 से पहले जरूर भर दें। फॉर्म को भरने की लास्ट डेट जो है वो है 12 फरवरी 2019। कुछ पूछना हो तो कमेंट पर जाकर के आप पूछ सकते हैं। अगले वीडियो में मिलेंगे एक और नई सरकारी नौकरी के साथ। Thank you so much.